Chinese friedrice इंडिया में एक पॉपुलर स्ट्रीट फूड है, जो कि सबकी फेवरेट है, सबको बहुत पसंद आता है, स्पेशली बच्चों को बहुत पसंद आता है। लेकिन इन्हें घर पर कैसे बना सकते हैं आसानी से, ये आज मैं आपको बताने वाली हूँ। हेलो दोस्तों, welcome back to renukirasoyi। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ जिससे कि हर नई अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Chinese friedrice बनाना। इसके लिए मैंने एक बड़ा बाउल लिया है और उसमें मैंने एक कप चावल ऐड किए हैं। ये क्वांटिटी सफिशिएंट है तीन से चार लोगों को सर्व करने के लिए। जो चावल मैंने यहाँ पर लिया है ये साबित चावल है या फिर जिसे बिरयानी वाला चावल भी बोलते हैं। ये देखिए, आप वैसे तो कोई भी वैरायटी यूज़ कर सकते हैं चावल की, बट बेटर होगा अगर आप साबित चावल यूज़ करें। अब हमें सबसे पहले rice को अच्छे तरीके से चार से पाँच बार वॉश करना है। ये देखिए, चावल को मैंने अच्छे तरीके से चार से पाँच बार वॉश कर लिया है। और अब मैंने गैस पर एक डीप पैन रखा है गर्म होने के लिए। इसमें ऐड किया है लगभग डेढ़ से दो लीटर पानी और पानी को हमें गर्म होने देना है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच घी। आप ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा नमक। गैस की फ्लेम को मैंने हाई किया है और इस सॉल्ट को हमें डिज़ोल्व होने देना है। जब सॉल्ट डिज़ोल्व हो जाएगा तब हम इसमें ऐड करेंगे चावल, जिनको हमने पहले से वॉश करके रखा हुआ था। स्पैचुला से इसे अच्छे तरीके से चलाना है और उसके बाद हम इसे ढककर पकाएंगे। लेकिन ध्यान रहे दोस्तों, इसको पूरा नहीं ढकना है, सिर्फ हाफ ही इसे कवर करना है और मीडियम फ्लेम पर इसे पकाना है लगभग पाँच मिनट के लिए। पाँच से सात मिनट बाद हम चेक करेंगे कि चावल पका या नहीं। तो ये देखेंगे आप यहाँ पर कि जो चावल है वो अच्छे तरीके से पक चुका है। ये देखिए, अब हम गैस को बंद कर देंगे और चावल से पानी को अलग करेंगे। इसके लिए मैंने एक मिक्सिंग बाउल लिया है और लिया है एक स्ट्रेनर, और जो चावल है उसका पानी अब हम अलग कर देंगे। अगर आपके घर में कोई डायबिटिक नहीं है और अगर आप वेट गेन करना चाहते हैं तो इस पानी से आप आटा लगाएं, बहुत ही हेल्दी होता है ये। तो देखेंगे आप कि मैंने पानी अलग कर लिया था और ये जो rice है आप देखिए एकदम परफेक्टली बना है, अलग-अलग हुआ है। इसी वजह से मैंने इसमें घी ऐड किया था। friedrice के लिए हमें ऐसा ही चावल चाहिए। यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ अनियन को फाइनली चॉप कर लिया है चॉपर से। आप चाहें तो इसे बारीक कट भी कर सकते हैं।
और मैंने यहाँ पर कट किया है दो मीडियम साइज़ कैरेट्स, इनको भी मैंने फाइनली चॉप किया है। तीन से चार इंच अदरक का टुकड़ा, इनको मैंने हाथों से कट किया है और क्योंकि ये थोड़ा सा मोटा रखना था इसलिए। और इसी के साथ मैंने लिया है ग्रीन चिली और मेरे पास थोड़ा सा मटर का दाना पड़ा था तो इनको भी मैंने फाइनली चॉप कर लिया था, जिससे कि पकाने में हमें प्रॉब्लम ना हो। अब हम एक कढ़ाई को गैस पर रखेंगे गर्म होने के लिए। जब कढ़ाई गर्म हो जाएगी हम इसमें ऐड करेंगे कुकिंग ऑयल। ध्यान रखिए दोस्तों, इसमें सरसों का तेल यूज़ नहीं करना है, वरना तेल की महक आने लगेगी। और इसी के साथ मैं डालूँगी यहाँ पर तीन से चार टुकड़े बटर के, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। और जो फाइनली चॉप करके हमने ऑनियन रखा था उसे अब हम कढ़ाई में डाल देंगे। ऑनियन को डालने के बाद गैस की फ्लेम को मीडियम कर लेंगे और इसके बाद जो बाकी की वेजिटेबल्स हैं इनको भी हम इसमें ऐड कर देंगे। अब इन सबको पहले तो मिक्स करना है और उसके बाद हमें लगभग दो मिनट के लिए इनको सौटे करना है, यानी पूरी तरह से इनको पकाना नहीं है, सिर्फ सौटे करना है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी सॉल्ट, ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसी के साथ मैं इसमें ऐड करूँगी काली मिर्च पाउडर, जो कि अप्रॉक्स वन टीस्पून मैंने ऐड किया है। दोनों मसाले ऐड करने के बाद स्पैचुला से इसे अच्छे से चलाना है, जिससे कि जो मसाले हैं वो वेजिटेबल्स में प्रॉपरली मिक्स हो जाएं। अब इसके बाद मैं यहाँ पर ऐड करूँगी चावल, जो कि प्री बॉइल्ड हैं। इन्हें ऐड करने के बाद इसमें ऐड करना है dark soya sauce, approx two tablespoon dark soya sauce इसमें ऐड करना है, जो कि chinesefriedrice का मेन इंग्रेडिएंट है। इसके बाद इनको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद मैं यहाँ पर ऐड करूँगी हाफ टेबल स्पून गरम मसाला, जो कि होममेड है, जिसमें कि नॉर्मल गरम मसाला से थोड़ा ज़्यादा मसाले इसमें एडेड हैं, या फिर आप friedrice मसाला भी ऐड कर सकते हैं। मसाला ऐड करने के बाद स्पैचुला से इन्हें अच्छे तरीके से चलाना है और आप देख सकते हैं ये लगभग तैयार हो चुका है सर्व करने के लिए। इसमें ज़्यादा इंडियन मसाले ऐड नहीं होते हैं, इसी वजह से ये अलग होते हैं इंडियन friedrice से। और आप देखेंगे एकदम माउथ वाटरिंग है दिखने में। तो अब हम इन्हें सर्व करेंगे। तो लीजिए दोस्तों, तैयार है एकदम street style, restaurant style Chinese fried rice, जिन्हें हमने घर पर बहुत ही आसानी से बनाया है। आप भी बना सकते हैं कभी भी मेरी इस रेसिपी के साथ। तो जब chinesefriedrice घर पर बनाना इतना आसान है तो फिर बाहर क्यों जाना है खाने के लिए। आप इन्हें आराम से घर पर बनाइए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में, बिल्कुल मार्केट जैसा टेस्ट आता है।
घर पर आपके बच्चों के फ्रेंड्स आए हैं, आपके फ्रेंड्स आए हैं या फिर बच्चे की बर्थडे पार्टी है, वीकेंड्स पर आप कभी भी इन्हें बना सकते हैं। तो आप एक बार मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और फिर मुझे बताइएगा कि आपको ये कैसी लगी। आप इन्हें लेफ़्ट ओवर rice यानी कि बचे हुए चावल से भी बना सकते हैं। सेम प्रोसेसिंग है, सेम रेसिपी है, तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और बने रहें मेरे साथ ऐसी ही ईजीली होममेड रेसिपीज़ के लिए। Thank you.